एक ऐसे वक्त में जब काशी और मतुरा में धार्मिक इस्थलों को लेकर विवाद जारी है केंद्र और उत्रप्रदेश में सत्तारूड बीजेपी का बड़ा बयान सामने आया है बीजेपी के अध्यक्ष जपी नड़ा ने 30 मई को कहा कि विवादित धार्मिक विश्यों का फैसला अदालतों के द्वारा और सम्विधान के तहट किया जाएगा काशी और मतुरा में मंद्रों को वापस हासिल करना क्या अब भी बीजेपी का एजेंडा है इस सवाल का जवाब देते हुए नड़ा ने ये बात कही उन्होंने कहा कि बीजेपी ने पालंपुर में अपनी राष्टरी कारेकारणी की बैठक में अयोध्या के रामजरम भूमी मुद्धे पर एक प्रस्ताव पास किया था नड़ा ने कहा कि इसके बाद कोई प्रस्ताव नहीं लाया गया है नड़ा ने सबका साथ सबका विकास नारे को दोहराते हुए कहा कि पार्टी एक मजबुत राष्ट्र का निर्मान करने के लक्ष के साथ हर किसी को साथ लेकर चलना चाहती है काशी के ग्यानवापी मस्जिद के बारे में पूछे जाने पर नड़ा ने कहा कि बीजेपी ने हमेशा सांस्कृतिक विकास के लिए काम किया है उन्होंने कहा इन मुद्दों का हल अदालतों द्वारा और सम्विधान के तहट किया जाएगा और बीजेपी उसे अक्षर सहल लागू करेगी आपको बता दें के मौजूदा वक्त में निचली अरालतें वारान सी की यानबापी मस्जिद और मतुरा के शाही इदगाह से जुड़े विवादों पर कई याचिकाओं की सुनवाई कर रही है